संस्कृत साहित्य के विस्तृत महाकवियों कालिदास, भारवी, माघ आदि की तरह भर्तृहरि के जीवन परिचय का उल्लेख प्रामाणिक रूप से नहीं मिलता है। भर्तृहरि की रचनाओं के अंतः साक्ष्य पर यही प्रतीत होता है कि राजकीय जीवन से उनका प्रगाढ़ संबंध था और उन्हें जीवन में पर्याप्त भोग ऐश्वर्य का सुख मिला था। वाक्य पदीय और नीति शतक के मंगल श्लोकों के अनुसार वे शैव वेदांती थे। उन्होंने उक्त ग्रंथों में अनादि निधनम ब्रह्म और अनंत चिन्ह मात्र मूर्तये आदि कथनों से अपनी ब्रह्मवादी आस्था व्यक्त की है। इस कारण उन्हें बौद्ध मानना अनुचित है। इत सिंह के उल्लेखानुसार संभवतः वे अपने जीवन में कुछ काल तक बौद्ध रहे हों, परंतु अंततः वे शैवागम के पक्षपाती थे। वैराग्य शतक में उनकी आस्था शाश्वत शिवानंद की ओर उन्मुख दिखाई देती है। इससे वे वैदिक धर्मावलंबी ही प्रमाणित होते हैं। भर्तृहरि के जीवन व्रत एवं व्यक्तित्व को लेकर भारतीय हिंदू जनता में अनेक जनश्रुतियाँ प्रचलित है। तदनुसार वे मालवा प्रदेश के निवासी तथा जाति के क्षत्रिय थे। इनका जन्म एक राजवंश में हुआ था। उनके पिता गंधर्व सेन की दो पत्नियाँ थीं। एक से भर्तृहरि का जन्म हुआ था और दूसरी मालवा की राजधानी धाराधिपति की पुत्री से विक्रमादित्य उत्पन्न हुए थे। धाराधिपति का कोई पुत्र न था, इसलिए उन्होंने विक्रमादित्य को अपना राज्य देने का विचार किया। भर्तृहरि और विक्रमादित्य ने साथ साथ रहकर योग्य गुरुओं से नीतिशास्त्र, धर्मशास्त्र और धनुर्विद्या की शिक्षा प्राप्त की थी। विक्रमादित्य भर्तृहरि का अत्यधिक आदर करते थे, इसलिए उन्होंने अपने बड़े भाई के रहते राजा बनना स्वीकार नहीं किया और अपने नाना से भर्तृहरि को ही राजा बनवा, बनवाया तथा स्वयं मंत्री बनकर शासन चलाने में सहयोग किया। कुछ समय बाद मालवा की राजधानी धारा नगरी से बदलकर उज्जैनी बनाई गई। राजसत्ता पाकर भर्तृहरि की विषयाशक्ति इतनी अधिक बढ़ गई कि वे सारा समय अंतःपुर में ही व्यतीत करने लगे। विक्रमादित्य को बार बार समझाने पर भी वे अपनी आदतें सुधार नहीं सके। इतना ही नहीं, उन्होंने एक दिन अपनी प्रेयसी के कहने पर रुष्ट होकर विक्रमादित्य को मंत्री पद से हटाकर अपने राज्य से निर्वासित कर दिया। तत्पश्चात भर्तृहरि विषय वासना से अत्यधिक ग्रस्त हो गए। परिणामतः राज्य व्यवस्था डगमगाने लगी और राज्य में अशांति फैल गई। इसी अवसर पर एक ऐसी घटना घटित हुई जिसका भर्तृहरि के हृदय पर गहरा प्रभाव पड़ा। हुआ यह कि किसी ब्राह्मण ने भर्तृहरि को एक ऐसा दिव्य फल दिया जो आयुवर्धक था। उन्होंने वह फल स्वयं न खाकर अपनी प्रिय रानी पद्माक्षी या अनंग सेना को दे दिया। उसने भी वह फल अपनी प्रियतमा रानी ने वह फल अश्वाध्यक्ष को दे दिया, क्योंकि वह अश्वाध्यक्ष से प्रेम करती थी। और अश्वाध्यक्ष जो है एक वैश्या से प्रेम करता था, तो उसने वह फल उस वैश्या को दे दिया। वैश्या ने भी वह फल नहीं खाया और वह राजा को प्रेम करती थी। वह राजा भर्तृहरि को ये सोचकर अर्पण कर दिया कि उसे खाकर राजा अधिक दिनों तक जीवित रह सकेगा और प्रजा का पालन करता रहेगा। पुनः उस फल को पाकर भर्तृहरि को अत्यधिक आश्चर्य हुआ। इस रहस्य का पता लगने पर उन्हें अत्यधिक दुख हुआ। इस संबंध में उनका एक श्लोक उद्धृत किया जाना आवश्यक है। याम चिंतयामि सततम मयि सा विरक्ता साप्यन्नम इच्छति जनम स जनो अन्य सक्तः अस्मत् कृते च परितुष्यति काचिदन्या धिक्ताम च तम च मदनम च इमाम च माम च। अर्थात मैं जिस प्रियतमा स्त्री का रात दिन चिंतन करता हूँ वह मुझसे प्रेम नहीं करती है और अन्य किसी दूसरे पुरुष को चाहती है। वह दूसरा पुरुष भी उस रानी से प्रेम नहीं करता है, किसी अन्य स्त्री में अनुरक्त है, परंतु वह अन्य स्त्री मेरे चिंतन से प्रसन्न है, वह मुझसे प्रेम करती है। अतः उस मेरी प्रियतमा को, उसके प्रेमी पुरुष को उस स्त्री को और कामदेव को और मुझको भी धिक्कार है, क्योंकि सभी विपरीत प्रेम कर रहे हैं। और विपरीत कामदेव को यहाँ धिक्कार क्यों कहा है? क्योंकि कामदेव जो है मनसिज है, मन में इच्छा उत्पन्न करता है। तो अनुकूल इच्छा उत्पन्न न करके विपरीत अन्य अन्य के प्रति इच्छाएँ उत्पन्न करने के कारण यहाँ महाकवि ने कामदेव को भी धिक्कारा है। कामदेव की इस विडंबना और अपनी भ्रांति से भर्तृहरि का हृदय अत्यधिक क्षुब्ध हो उठा और उन्होंने रानी को खूब फटकारा, जिससे उसने आत्महत्या कर ली। तब पिंगला नाम की रानी ने किंवदंती यह है, राजा भर्तृहरि को अपने मोहपाश में आबद्ध किया। इसी समय एक अन्य घटना घटित हुई कि एक दिन भर्तृहरि शिकार खेलने वन में गए। वहाँ उन्होंने देखा कि एक शिकारी ने अपने बाण से मृग का को मार दिया, परंतु तभी सांप के काटने से वह भी मर गया। बाद में मृगी आकर अपने प्रियतम मृग की देह पर गिरकर मर गई और शिकारी की पत्नी भी अपने पति की चिता पर बैठकर जल मरी। ये दृश्य देखकर भर्तृहरि को अत्यधिक आश्चर्य हुआ। राजभवन में आकर उन्होंने ये हृदय विदारक घटना अपनी प्रिया पिंगला को कह सुनाया। रानी पिंगला ने इसको सामान्य सा उत्तर दे दिया और कहा, राजन, पतिव्रता स्त्री को अग्नि चिता की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वह तो पति के मर जाने पर तत्काल अपने प्राण त्याग देती है। रानी का ये उत्तर सुनकर भर्तृहरि को उस पर विश्वास नहीं आया, इसलिए उन्होंने उसकी परीक्षा लेने का निश्चय किया। कुछ दिनों के बाद राजा भर्तृहरि शिकार खेलने वन में गए। वहाँ जाकर उन्होंने अपना एक वस्त्र रक्त में भिगोकर अपने अनुचरों के हाथ रानी पिंगला के पास भिजवा दिया और सेवकों ने राजा की आज्ञानुसार वह वस्त्र रानी को देते हुए निवेदन किया कि महाराज पर वन में शेर ने आघात लगाकर आक्रमण किया, उसका सामना करते हुए महाराज स्वर्ग सिधार गए हैं। ऐसे हृदय विदारक कथन को सुनकर रानी पिंगला ने राजा के उन वस्त्रों को ज़मीन पर रखकर स्वयं उसके आगे सिर झुकाकर अपने प्राण त्याग। तत्पश्चात सेवकों ने राजा भर्तृहरि के पास जाकर जब ये सूचना दी तो वे अत्यधिक दुखी हुए। तब उन्होंने विक्रमादित्य को बुलाकर और उन्हें राज्यभार देकर स्वयं वैराग्य धारण कर लिया। तदनंतर योगी गोरखनाथ ने दीक्षा देकर योग साधना, दीक्षा देकर योग साधना में भर्तृहरि को लगाया। साथ ही अपने भगिनी पुत्र गोपीचंद भानजा के साथ पवित्र तीर्थों की यात्रा करते हुए अंत में समाधि लीन हो गए। भर्तृहरि का उक्त जीवन परिचय जनश्रुतियों एवं सिंहासन द्वात्रिंशिका पर आधारित है। इनमें कितनी सत्यता है ये कहा नहीं जा सकता। इतना अवश्य कहा जा सकता है कि धार्मिक हिंदू समाज में भर्तृहरि को परम योगी एवं सिद्ध पुरुष के रूप में पूजा जाता है और आयुष्य वृद्धि की किंवदंती के आधार पर इन्हें अमर माना जाता है।